इंतज़ार करने वालों को उतना ही मिलता है जितना कोशिश करने वाले पीछे छोड़ देते हैं। नमस्कार दोस्तों, पंद्रह अक्टूबर उन्नीस सौ इकतीस रामेश्वरम के मल्लाह परिवार में एक बेटा जन्म लेता है, जिसके एक कान में गीता के श्लोक गूंजते थे तो दूसरे कान में डार्विन के सिद्धांत। नाव पर तीर्थयात्रियों को रामेश्वरम मंदिर लेकर जाकर जाया करते थे। जब तीर्थयात्री मंदिर में पूजा पाठ करते थे तो उतनी देर में बैठकर फिजिक्स के सिद्धांत पढ़ा करते थे। सिर्फ मेरे ही नहीं, दुनिया के करोड़ों लोगों के चहेते डॉक्टर APJ ABDUL KALAM की आज बात करेंगे। एपीजे, ए ए मतलब अबुल उनके परदादा, पी मतलब पाकिर उनके दादा, जे मतलब जैनुलाब्दीन उनके पिता और अब्दुल कलाम उनका खुद का नाम। ग्यारहवें राष्ट्रपति दो हज़ार दो से दो हज़ार सात तक जनवादी राष्ट्रपति। एक बार की बात है, कॉन्फ्रेंस में एक अंग्रेज ने पूछा, अब्दुल कलाम कौन है, एक वाक्य में बताइए। तो वहाँ बैठे एक बच्चे ने जवाब दिया, he is a simple Indian who is inexplainable, जिसको एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता। ऐसे ही एक बार एक बच्चे ने उनसे पूछा, सफल होने के क्या मंत्र हैं? तो उन्होंने बोला, सिर्फ चार चीज़ें करनी है। कौन सी चार चीज़ें? ग्रेट एम, एक गोल, सबसे बड़ा गोल, ये उससे रिलेटेड जितने भी नॉलेज इकट्ठा कर सकें, नॉलेज, एक्वायर नॉलेज और हार्ड वर्क। उसके बाद उस गोल को पाने के लिए जितनी कठिन मेहनत कर सकें, हार्ड वर्क। उसके बाद परसिवरेंस, हार नहीं माननी है, चाहे जितने भी हारें, चाहे जब तक हारें, हार नहीं माननी। जीवन को हमेशा ऐसे जियो कि जीवन खत्म होने के बाद भी लोग ज़िंदगी भर आपको याद रखें। आइए शुरू से शुरू करते हैं। APJ कलाम का जन्म पंद्रह अक्टूबर उन्नीस सौ इकतीस तमिलनाडु के रामेश्वरम में हुआ था। कमज़ोर आर्थिक स्थिति के मुसलमान परिवार में जन्म हुआ। पेशे से उनके पिता नाविक थे। एक बार एक क्लास के अंदर उनका एक दोस्त हुआ करता था जो कि मुख्य पुरोहित का बेटा था। वे क्लास की आगे बेंच पर बैठे थे, जिससे मास्टर जी नाराज़ हो गए और एक थप्पड़ जड़ दिया और ये बोलते हुए कि प्रमुख शास्त्री के बेटे के साथ कैसे बैठा है, और उनको पीछे बैठा दिया। कलाम जी चुपचाप पीछे जाकर बैठ गए। इसी घटना से उस दिन उन्होंने संकल्प लिया कि पीछे बैठकर मैं दुनिया बदल दूंगा। इसलिए कहा करते थे, देश का सबसे अच्छा दिमाग क्लासरूम की आखिरी बेंच पर मिल सकता है आपको। उनका परिवार बहुत बड़ा था, दस भाई बहन थे, पैसों की कमी तो होनी ही थी। तो वे अपना खर्चा निकालने के लिए अखबार बेचा करते थे और वे अखबार बेचते बेचते सारे अखबार को चाट जाया करते थे। इनके घर से दूर एक मास्टर जी थे, वे गणित पढ़ाया करते थे। उन्होंने कहा, सुबह चार बजे एक घंटे की क्लास फ्री रहेगी, उसमें जो नहा धोकर आएगा उसी को क्लास में बैठा दिया जा बैठने दिया जाएगा। और जब वे कलाम जी बात सुने तो वे सुबह तीन बजे उठकर नहा धो के तैयार होकर पहुंच जाते थे।
जब वे पाँचवीं क्लास में थे, उनके टीचर सुब्रमण्यम अय्यर जो बच्चों को सिखा रहे थे कि चिड़िया कैसे उड़ती है और बच्चों को समझ ही नहीं आ रहा था, तो कलाम जी समुद्र के किनारे ले गए। वहाँ टीचर को और चिड़िया को दिखाकर उन्होंने बताया कि चिड़िया ऐसे उड़ती है। हाई स्कूल रामनाथपुरम के एक स्कूल में किया। एक दिन वे अपने स्कूल में किसी गलत क्लास में पहुंच गए। जब गलत क्लास में पहुंच गए तो टीचर ने उन्हें एक चपाट लगाया और बोला, जब तुम्हें यही नहीं समझ आ रहा है क्लास कौन सी है तो तुम्हारी तो तुम पढ़ोगे क्या, आगे क्या बढ़ोगे। उसके बाद उन्होंने इतनी पढ़ाई की इतनी पढ़ाई की मैथ्स में टॉप कर गए, सौ में से सौ लाए। सारे टीचर हैरान रह गए और कहा है ना, अगर तुम सूर्य की तरह चमकना चाहते हो तो सूर्य की तरह पहले जलना सीखो। बचपन से सपने बहुत बड़े थे, इसलिए उन्होंने मद्रास के highest school Madras Institute of Technology M I T में एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग में दाखिला किया। उनकी बहन से काफ़ी पैसे से सपोर्ट किया, अपना गहना सोना चांदी गिरवी रख दिया। कॉलेज में उन्हें विमान के डिज़ाइन बनाने के लिए प्रोजेक्ट मिला, वे डिज़ाइन बनाने में लग गए। जो बनाया टीचर को खास पसंद नहीं आया और टीचर ने कहा, अगर तुम इस बार अच्छा डिज़ाइन नहीं बनाओगे तो तुम्हारी स्कॉलरशिप छिन जाएगी। ये बात उनको बहुत ठेस पहुंचाई। टीचर ने मात्र तीन दिन का टाइम दिया। कलाम बहत्तर घंटे बिना खाए पिए बिना सोए उस पर काम शुरू किया। जब प्रोफेसर ने देखा तो वो भी हैरान रह गए और प्रोफेसर से शाबाशी देते हुए बोला, बहुत बढ़िया डिज़ाइन बनाया है। नींद और निंदा पर जो विजय पा लेते हैं उनको आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता। कलाम ने अपने करियर की शुरुआत भारतीय सेना के एक छोटे से हेलीकॉप्टर का डिज़ाइन बनाकर किया। कुछ समय बाद कलाम जी को प्रसिद्ध वैज्ञानिक अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो विक्रम साराभाई के साथ कार्य करने का अवसर मिला। जब उन्नीस सौ उनहत्तर में कलाम जी को इसरो में शामिल किया गया, वह उनके करियर का अहम मोड़ था। उन्नीस सौ तिरसठ से उन्नीस सौ चौंसठ के दौरान उन्होंने अमेरिका के अंतरिक्ष संगठन नासा की भी यात्रा की। सत्तर अस्सी के दशक में अपने कार्य सफलता से कलाम भारत में बहुत प्रसिद्ध हो गए और देश के बड़े वैज्ञानिकों में उनका नाम गिना जाने लगा। भारत सरकार ने महत्वाकांक्षी integrated guided missile development programme का प्रारंभ डॉक्टर कलाम की देखरेख में किया। वह इस परियोजना के मुख्य कार्यकारी थे। इस परियोजना ने देश को अग्नि, पृथ्वी जैसे मिसाइलें दी। जुलाई उन्नीस सौ बानवे से लेकर दिसंबर उन्नीस सौ निन्यानवे तक कलाम प्रधानमंत्री के वैज्ञानिकों, सलाहकार और रक्षा अनुसंधान के सचिव थे। उन्नीस सौ अंठानवे में कलाम ने हृदय चिकित्सक सोमराजू के साथ एक कम कीमत पर कोरोनरी स्टेंट का विकास किया। इसे कलाम राजू स्टेंट का नाम दिया गया। एक रक्षा वैज्ञानिक के तौर पर उनकी उपलब्धियों को मद्देनजर रखते हुए उन्हें दो हज़ार दो से में प्रधानमंत्री राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार बनाया गया। पच्चीस जुलाई दो हज़ार दो को वे राष्ट्रपति का शपथ लिए। डॉक्टर कलाम ऐसे तीसरे थे जिन्होंने राष्ट्रपति से पहले ही प्रधान भारत रत्न से सम्मानित किया जा चुका था।
राष्ट्रपति पद के बाद वे शिक्षण, लेखन, मार्गदर्शन, शोध जैसे कार्य कार्यों में व्यस्त थे। वे कई कॉलेजों में प्रोफेसर भी थे। दो हज़ार ग्यारह में उनकी उनकी एक फिल्म भी आई, I am कलाम, और उनकी कुछ पुस्तकें भी हैं जैसे India divided, India twenty twenty, unleashing the power, vision India, Indi mission India, indomitable spirit आदि। कुछ पुरस्कार भी उनके नाम हैं, जैसे एक बार भारत पद्म विभूषण, एक बार पद्म भूषण, भारत रत्न, वीर सावरकर पुरस्कार, रामानुजन पुरस्कार इत्यादि। और सत्ताईस जुलाई दो हज़ार पंद्रह को भारतीय प्रबंधन संस्थान शिलांग में अध्यापक कार्य के दौरान उन्हें दिल का दौरा पड़ा, जिसके बाद करोड़ों लोगों के प्रिय और चहेते doctor A P J Abdul Kalam का निधन हो गया। और उनके लिए बस दो लाइन कहना चाहूँगा। क्यों घबराता है पगले दुख होने से, क्यों घबराता है पगले दुख होने से, जीवन तो प्रारंभ ही हुआ है रोने से। दाग तेरे दामन के धुले ना धुले, दाग तेरे दामन के धुले ना धुले, नेकियां तेरी तराजू पे तुले ना तुले। आज ही गुनाहों से कर ले तौबा, आज ही गुनाहों से कर ले तौबा, खुदा जाने कल तेरी आँख खुले ना खुले। जय हिंद दोस्तों, जय भारत। Thank you.